इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप Redmi's या किसी भी फोन में अपने contracts और colors को कैसे change कर सकते हैं यहां पर मैंने इसी option को खोल रखा हैं यहां पर आप देख सकते हैं contrast और color तो यहां पर आपका warm standard cool और इसके नीचे आपको contrast मिल जाते हैं automatic contrast increased contrast और यहां पर standard तो यहां पर जो है मैं आपको बताते तो यहां पर आप इसको change करेंगे तो आपको थोड़ाता warm से लगेगा और यहां पर नीचे करेंगे तो cool और standard better है आप standard पर लगाई या इस पर लगाएं तो यह जाद अच्छा रहते हैं दोनों और यहां पर आपको automatic contrast भी मिलते हैं और यहां पर इसके हिसाब से आप इनको set कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं यहां पर यह हमें मिलते का हैं तो यहां पर हमें जाने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा यहां पर आपको अपने mobile की settings में जाना होता है और जैसे आप अपने mobile की settings में जाएंगे तो यहां पर आपको display मिलेगा डिस्प्ले को कोलना है डिस्प्ले को कोलने के बाद यहां पर Contrast and Colors मिलते हैं तो यहां पर आपको इसको भी कोल लेना है तो यह हमारा एक्जियो में का Note 5 Pro है जिसमें यह हम यूज कर रहे हैं और इस तरीके साफ इसका यूज भी कर सकते हैं यूज करना मैं आपको बता दिया आपको यह भी बता दिया यह मिलते कहां हैं तो इस तरीके साफ इनको यूज और ढूंड भी सकते हैं अगर यहां पर आपको आपकी डिस्प्ले चीने लगते तो आप यह कलर लगा सकते हैं तो उमिद कर दोंगा इसी छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई हो गर पसंद आई हो तो लाइक करना लाइक करने के साथ साथ हमारे इस चैनल को सस्क्राइब भी कर दीजेगा तो मिलते हैं गाईस अगली वीडियो में तब तक के लिए पाए एंड टेक क्यार